वैज्ञानिक अक्सर कुछ न कुछ ऐसी खोज करते रहते हैं जो आम इंसान को हैरत में डाल देती है। वहीं अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा को तो अक्सर नई खोज और प्रयोग के लिए जाना जाता है। हाल ही में अंतरिक्ष एजेंसी नासा ने कैपलर सेटेलाइट से पृथ्वी से डेढ़ गुना बड़े आकार का एक नया ग्रह खोजा है, जिसे के आई सी seven three four zero two double eight B नाम दिया गया है। इस बात की जानकारी एस्ट्रोनॉमी के जनरल में प्रकाशित हुए एक शोध में दी गई है। आपको बता दें कि ये ग्रह पथरीला है और ये रहने योग्य संभावित क्षेत्रों में स्थित है। पृथ्वी से इस ग्रह की दूरी 1000 प्रकाश वर्ष है। वैज्ञानिकों को यहाँ पानी भी मिला है, इसलिए ये कहा जा रहा है कि यहाँ पर जीवन संभव हो सकता है, क्योंकि ज़्यादातर ग्रहों में गैस का गुबार होने के चलते यहाँ पर रहना संभव नहीं हो पाता। लेकिन हाल ही में मिले इस ग्रह में पानी मिला है, जिससे यहाँ जीवन की आशा जागी है। अमेरिकी अंतरिक्ष एजेंसी नासा की कैपलर सैटेलाइट ने चार साल के अपने मिशन में अब तक करीब सत्रह नए ग्रहों की खोज की है और वैज्ञानिकों के अनुसार के आई C seven three four zero two double eight B देखने में पृथ्वी की तरह ही है। इसका समतल भी ऊबड़ खाबड़ है और अगर ये ग्रह और बड़ा होता तो इसके सौर मंडल के विशालकाय गैस से ग्रह होने जैसी आशंका होती। हमारे ब्रह्मांड के पड़ोस में एक और यूनिवर्स है, लेकिन यहाँ पर समय उल्टा चलता है। Parallel Universe को लेकर अंटार्कटिका में एक शोध किया गया। इसी के आधार पर नासा के वैज्ञानिकों का कहना है कि उन्होंने एक और ब्रह्मांड खोज लिया है। वैज्ञानिकों ने बताया कि 13.8 बिलियन साल पहले बिग बैंग के समय दो ब्रह्मांड बने थे, एक वो जिसमें हम रहते हैं, दूसरा वो जो हमारे हिसाब से पीछे की ओर जा रहा है, यानी कि वहाँ समय उल्टा चल रहा है। एक से ज़्यादा यूनिवर्स की थ्योरी सालों पुरानी है। अब वैज्ञानिकों ने समांतर ब्रह्मांड यानी कि parallel universe मिल जाने की बात तो कही है, लेकिन अब ये देखना होगा कि यहाँ जीवन संभव हो पाता है या नहीं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.